नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तो जी सुबह के कितने बजे? साढ़े दस और साफ़ सफाई लगभग होगी। और आज मैंने ना सोफों के कवर चेंज कर दिए, कैसे लग रहे हैं बताइएगा ज़रूर। ये पहले ही है पुराने, इनको थोड़ा सा मैंने चेंज करके लगाया है, तो कैसे लग रहे हैं बताइए ज़रूर। और मैं सही में बताऊँ, कैमरे में देख रही हूँ तो मुझे सुंदर लग रहे हैं, लेकिन जब मैं वैसे देख रही थी तो मुझे इतने अच्छे नहीं लग रहे थे। तो ये जो बीच वाले हैं तीनों, ये तो पहले ही हैं, लेकिन जो ये है ना, ये क्या बोलते हैं इनको, आर्म, ये मैंने जो अभी बनाए थे ना हमने, उसके ही लगाए हैं ये साइडों में। तो कैसे लग रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और जैसा कि साढ़े दस बज के सुनीता ने सारा काम निपटा लिया लगभग लगभग, बस अब वो लगी हुई है बाथरूम में, कपड़े कपड़े निचोड़ रही हो। सुनीता देवी कितना रह गया बब्बू काम? मुझे ही कुछ कहा क्या तुमने? मैं भी वही सोच रही, मुझे सुना नहीं तुमने कुछ कहा मुझे, कुछ नहीं कहा ना? हाँ तो जी आज खाने में बनाऊंगी कढ़ी चावल, और उससे पहले बहुत सारे काम है। सुनीता कपड़े धो रही तो कपड़े भी फैलाने और कुछ कपड़े रखे जो तय करके लगाने, काम बहुत सारे हैं आज। और जो कल मैंने वो बनाए थे ना, क्या बोल रहे हैं उन्हें, रसगुल्ले और रसमलाई, तो उनकी जो है वो चाशनी बच रही, तो मैं सोच रही हूँ उनके ना biscuit से बना दूँ, गांव में जाना है एक दो दिन बाद, तो वो ख़राब नहीं होते, तो वो कुरकुरे से हो तो मम्मी पे भी खाई जाएगी। और ये देखो चाशनी बच रही ना ये, नहीं तो फिर ये वेस्ट हो जाएगी, तो इसका इस्तेमाल करूँगी मैं उसमें। तो बस बहुत सारे काम है, सोचे हुए तो बहुत सारे, कितने होंगे कितने नहीं वो नहीं पता। तो जी बस चलिए आज का व्लॉग शुरू करते हैं राधे राधे बोल के। वीडियो प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखा कीजिए, अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। तो चलिए जी शुरू करते हैं फिर।
तो जी देखिए, सबसे पहले तो मैं लेके आई हूँ बाहर फोल्डिंग, क्योंकि यहाँ पे टीवी चल रहा था, तो मैं कहा चलो यहीं पे ही मैं कपड़े भी तय कर लूँगी और टीवी भी देख लूँगी। सुनीता ने सारा काम कर लिया था, वो कपड़े निचोड़ रही थी बाथरूम में, तो मैं कहा चलिए मैं तब तक कपड़े तय लगा देती हूँ। और कपड़ों का भी काम बहुत हो जाता है रोज़ डेली ना, और मैं कोशिश करती हूँ कि रोज़ के रोज़ रख दूँ, लेकिन काम में इतनी उलझ जाती हूँ ना, कहीं के कहीं कहीं के कहीं, तो फिर होता नहीं। तो खैर चलिए कोई नहीं, ये तो एक अपने रोज़मर्रा के काम का हिस्सा है। तो यहाँ पे मैं प्रेस वाले कपड़े जो हैं वो अलग कर दे रही हूँ, और जो है क्या बोलते हैं, जो बिना प्रेस के हैं वो अलग कर दे रही हूँ। तो उनके साथ के साथ ही मैं तय करके रख दूँगी। और अभी भी मसल्स में थोड़ा सा खिंचाव है, पहले से बहुत बेटर है, पर थोड़ा सा खिंचाव है, तो मुझे लग रहा था कि मुझे शायद आंटी के पास एक दो बार और जाना पड़ेगा। तो जी देखिए कपड़े मेरे लगभग हो गए हैं तय, और इसके बाद मैं इन्हें रख दूँगी सारों को इनकी जगह पे सेट करके। और साथ के साथ जो काम निपट जाए वो निपट ही जाए, जो रह जाता है वो रह ही जाता है। तो बच्चे स्कूल गए हुए थे, तो मैं कहा चलिए कर लेती हूँ।
और जी यहाँ पे सुनीता लग गया आज अपने फे-, फेवरेट काम पे। और ये कई बार इसने बोल लिया था दीदी आप बाल नहीं बनवा रहे, मैं कहा मेरा टाइम ही नहीं लग रहा, मैं कभी किसी काम में लग जाती थी कभी किसी काम में, तो हो नहीं था। तो आज वो कहने लगी कि दीदी करवा लो। तो फिर यहाँ पे देखिए वो कर रही है मेरे बालों की चोटी, हेयर स्टाइल बना रही है अलग अलग से। तो जी देखिए सुनीता ने कर दिया है मेरा हेयर स्टाइल, दो तरह की चोटी की है इसने, वो चली गई है अब जब तो मैं यहाँ पे कपड़े फैला रही हूँ। तो एक दिन के धोए नहीं जाते, दूसरे दिन के सूख जाते हैं, इस तरीके से काम हो रहा है। और बस मैं रोज़ ही कोशिश करती हूँ, मैं कहा रोज़ ही धोए जाए तो कम होते हैं कपड़े। और सर्दियाँ तो अब थोड़ी थोड़ी सी जाने लगी है, तो धीरे धीरे करके जो सर्दियों के कपड़े हैं वो मैं वो भी मैं रख दे रही हूँ। जो ज़रूरत के हैं दो चार कपड़े वो बाहर छोड़ के, बाकी करीब करीब मैंने सारे जो मोटे कपड़े हैं वो रख ही दिए हैं। तो जी इसके बाद फिर मुझे खाने की भी तैयारी करनी और अभी थोड़ा सा टाइम था तो मैं कहा चलिए मैं कुछ और काम कर लूँगी। तो यहाँ पे बस कपड़े फैला के सबसे पहले तो जो चावल हैं वो मैं भिगो के रखूँगी, क्योंकि एक डेढ़ घंटा या दो घंटा चावल भीग जाते हैं तो अच्छे बनते हैं खिले खिले। और ये चावल है बासमती के, पुराने चावल हैं तो इनको तो और अच्छा ये तो फूल जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहले मैं इनको साफ़ करके बीन लूँगी और उसके बाद इनको भिगो के रख दूँगी। तो जब तक मैं और काम करूँगी तो चावल भीग जाएंगे अच्छे से, तो वो जब बनाते हैं उनको वो खिले खिले बनते हैं, फिर लंबे लंबे दानों वाले। तो जी देखिए थोड़ा सा टाइम था तो मैं कहा चलिए जी इसका भी यूज किया जाए। यहाँ पे मैं करने लगी हूँ एडिटिंग, और तब तक जो है बच्चे आ गए थे और अपनी शैतानियाँ शुरू कर दी थी।
क्या करा है तन्ने? कहाँ ये कहाँ जा था तू इतनी क्रीम लसेड़ कर हैं? क्या आय हाय, कहाँ जाता भाई तू इतनी क्रीम लगा के? देखो इंगा मुंह तेरा, देखो इधर,
ये बोल रहा है ये फेस मास्क लगा रहा था।
क्यों लगाई है तन्ने इतनी?
मैं, मैं, मैं ना यहाँ पे, मैं
क्यों? हम्म।
यहाँ पे, मैं यहाँ पे चली हमने जोड़ते।
हैं?
मैं हमने तेरी दादा सारे दोस्त।
मैडम ने कहा था क्या क्रीम लगाने को?
अरे यूं कह रहा कि ना मैं अपने क्रीम लगा के जा रही दोस्त के पास।
तो थोड़ी सी और लगा ला, क्रीम कम लग रही है तो। अब क्यों धोवे इसे? रुक जा मैं दूंगी। बेटे की तो देख लिया आपने, ये देखिए बापू को इसके, यो देखो होली आ रही तो सारे पुराने कागजात निकाल रहे हैं ये। <laughs> और ये पता नहीं कब कब के हैं कागज, ये इनकी होली जलावेंगे ये, हैं? <laughs>
पड़े एक सामान ढूंढ रहा हूँ।
सारे ही करेलने पड़े सारे ही। एक एक पेज फाड़ के घेरी हो। आज ये पता नहीं कुछ ढूँढने लग गए, मुझे लग रहा उसके उसमें है ये। और कागज़ देख लो कितने सारे, मतलब अभी तो आधे ही निकाल ले मुझे लगा है। अभी तो एक लिफाफा वो देखो जो अंदर रखा ना ऑरेंज कलर का, वो लिफाफा भी इन्हीं का ही है, फालतू कागजों का ही।
तो जी देखिए यहाँ पे इन्होंने कितने सारे कागज़ निकाल दिए हैं और ये बहुत ही पहले पहले के पता नहीं कब के इनके थे, जब से ये यहाँ पे रहने लगे तब के ये कागज़ थे, छोटे मोटे से। मतलब एक टाइम पे ही होता है ना कि पता नहीं कौन सी चीज़ कब काम आ जाए या क्या है क्या नहीं, पर कई कई साल पुराने, बीस बीस साल पुराने कागज़ इनके हो रखे हैं। तो दस साढ़े दस साढ़े दस साल तो मेरी शादी को हो गए हैं, उससे पहले के भी ये कागज़ है। तो जब भी कुछ ढूंढते थे वही है कि सारे ही कागज़ों को ढूंढना पड़ता था। तो आज इन्होंने जो भी वेस्ट थे वो सारे फेंक दिए इन्होंने निकाल के। तो ये कमरे में से करके सफाई मैं आ गई हूँ किचन में और सारी तैयारी कढ़ी बनाने की मैंने कर ली है। चावलों का पानी रख दिया है और इधर कढ़ी का घोल, पकौड़ी का घोल, छोंक सब कुछ मैंने तैयार कर लिया है। और सबसे पहले मैं बनाने लगी हूँ कढ़ी की पकौड़ियाँ। तो यहाँ पे पकौड़ियाँ बना दूँगी मैं सारी की सारी, काफ़ी बनाती हूँ मैं, ज़्यादा ही बनाती हूँ पकौड़ियाँ क्योंकि बच्चे खा लेते हैं, तो थोड़ा सा उसके हिसाब से मैं ज़्यादा बनाती हूँ पकौड़ियाँ। तो इधर पकौड़ियाँ बना रही हूँ, पानी में उबाल आ गया है चावल वाले में, तो चावल डाल दिए हैं मैंने उसमें। और इधर पकौड़ियाँ भी जो है हमारी वो सारी बन गई हैं यहाँ पे। और बस अब मैं लगा दूँगी तड़का इसी में। तो आज तड़के में जो है मैं एक दो चीज़ एक्स्ट्रा डाल लूँगी। तो यहाँ पे छौंकी मिर्च डाल दी है, मेथी दाना, जीरा गया है। यहाँ पे मैं थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ी सी सौंफ डाल रही हूँ छौंक में, और इन्हीं ने ही इसका टेस्ट बिल्कुल चेंज कर दिया था। चटकने के बाद वही अपना लहसुन, प्याज और हरी मिर्च डाल दी है। और जब वो सारी भुन गई हैं तो कच्चे चावल डाल दिए हैं। ये भिगे हुए ही चावल थे जो मैंने रख लिए थे। और उनको भूनने के बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया है कढ़ी का घोल और थोड़ा सा पानी जितना भी चाहिए, जितनी गाढ़ी कढ़ी आप खाते हैं उसी हिसाब से। तो देखिए बस यहाँ पे मैं बस अब कढ़ी को पकाना है। इधर चावल भी गल गए हैं, तो मैं कहा चलिए जी इधर कढ़ी भी पकती रहेगी, साथ के साथ मैं चावल भी निचोड़ दूँगी। रोटी मैं नहीं बनाती हूँ चावलों के साथ सुबह के टाइम, मतलब जब भी मैं चावल बनाती हूँ तो मैं उस टाइम पे रोटी नहीं बनाती। फिर जैसा जो सब्जी होती है, छोले हुए, राजमा हुए, कढ़ी हुई, साग हुआ, ये चीज़ें ऐसी है कि ये दो टाइम चल जाती हैं आराम से हमारे यहाँ पे। तो एक टाइम मैं चावल बना देती हूँ उनके साथ, एक टाइम मैं रोटी बना देती हूँ। तो जी देखिए कढ़ी भी पकने लगी है, बहुत ही अच्छे तरीके से पक गई है कढ़ी हमारी, पकौड़ी वगैरह डाल के। अब लास्ट में मैंने डाल दिया है इसमें हरा धनिया और चावल लगा दिया है मैंने कट प्लेट में। तो यहाँ पे कढ़ी तो मैं कान्हा जी को नहीं दूंगी, उसमें उनके मीठा दूंगी उनको चावलों के साथ। तो यहाँ पे पहले कान्हा जी को भोग लग जाएगा, तब तक जो कढ़ी है वो थोड़ी सी और पक जाएगी हमारी। तो देखिए बस यहाँ पे कढ़ी पक चुकी है और अब मैं लगाने लगी हूँ खाना। और पीहू भी ले आई है कान्हा जी का जो भोग है वो ले आई है। तो कान्हा जी का भोग जो है वो कोई भी खा लेता है, हम लोग या तो उसे सारे में ही मिला लेते हैं या फिर जैसे एक प्लेट में है अभी ये मीठा है तो उसमें से सबको खिला देते हैं थोड़ा थोड़ा सा, तो हमारा तो वही प्रसाद हो जाता है जी। तो देखिए जी बस यहाँ पे हम लोग खाने लगे हैं खाना। और उसके बाद फिर मैंने किया था थोड़ा सा रेस्ट।
बच्चों को सुलाया था, पीहू तो बेचारी ट्यूशन चली गई थी, रूही के पेपर ख़त्म हो चुके हैं तो रूही अब नहीं जाएगी ट्यूशन स्कूल और पीहू के अभी दो पेपर बचे हुए हैं तो पीहू गई हुई है। तो जी बच्चों को सुला के मैं झाड़ू लगाने लगी थी, थोड़ी देर मैं भी लेटी हूँ और रूही जो है वो थोड़ी देर में उठ के आ ली मेरे पीछे पीछे ही सो के और वो सोई इसलिए नहीं अच्छी तरीके से कि उसको यह था कि आज ईशू आएगी, क्योंकि जब से गांव से आए हैं तो ईशू यहाँ पे एक ही बार आई थी, वो दोबारा नहीं आई है। अगले ही दिन आई थी गांव में से आने के बाद, तो दोबारा नहीं आई है वो। और रूही कई बार चली गई है उधर, पीयू भी कृष्णा भी रोज़ ही जाता है। तो बच्चों को आज ये था कि जब पेपर ख़त्म हो गया तो है, अब कोई रीज़न नहीं बचता ना आने का। तो वो बहुत एक्साइटेड थी कि ईशू आ जाएगी और वो तैयार होके इस तरीके से घूम रही थी जैसे पता नहीं क्या आने वाला था क्या नहीं। और देखिए अभी आएगी रूही, तो ये देखिए बिल्कुल टिप टॉप होके ये घूम रही थी कि आज ईशू आएगी। ईशू असल में इसकी बेस्ट फ्रेंड है और ये पीहू से ज़्यादा ईशू के क्लोज है रूही हमारी। तो देखिए जी बस यहाँ पे वो वेट कर रही है और मैं और ये पी रहे हैं चाय। इनकी तबीयत जो है थोड़ी सी ठीक नहीं लग रही थी कल, तो ये चले गए थे लेकिन फिर बाद में आ गए थे और तो मैं कहा चलो थोड़ा सा रेस्ट कर लो। तो जी देखिए बस कृष्णा भी उठ गया है और उसके बाद बच्चे जो है वो सारे खेलने चले गए थे छत पे। तो मैं कहा चलिए मैं कर लेती हूँ थोड़ा सा जो काम है, वो चाशनी बची हुई है उसको ठिकाने लगाती हूँ, सासू माँ की पसंद का कुछ बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है और जो biscuit है वो मैं थोड़े से ज़्यादा बना रही हूँ क्योंकि यहाँ पे बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं, ये भी पसंद करते हैं, तो उसलिए मैं बहुत थोड़े से ज़्यादा बना रही थी। तो यहाँ पे आटा और मैदा मैंने दो चीज़ ली है आज। मैदा थोड़ा सा कम लिया है आटे से और आटा ज़्यादा लिया है। तो इनको मिक्स करके यहाँ पे मैंने मोइन के लिए तीन से चार चम्मच घी डाल दिए हैं। मोइन ज़्यादा मत डालिए, biscuit टूट जाएंगे, बनाने मुश्किल हो जाएंगे, तो ज़्यादा मत डालिएगा मोइन। तो जी इसको अच्छी तरीके से मसल के मोइन को इसमें मैं डाल रही हूँ नारियल का बुरादा और साथ में सफ़ेद तिल। बाकी कोई ड्राई फ्रूट मेरे पास फ़िलहाल नहीं था और मैं मंगवा भी अब इसलिए नहीं रही हूँ क्योंकि अब गाँव में जाना है तो रखे हुए फिर ख़राब ही होंगे। और बस यहाँ पे मिक्स करके सारा थोड़ी थोड़ी सी चाशनी डालते हुए हम इसका आटा लगा लेंगे। और इस बार जो है मैं ज़्यादा हार्ड आटा नहीं लगा रही हूँ, सॉफ्ट थोड़ा सा करूँगी क्योंकि उसको बेलना मुश्किल हो जाता है जो हार्ड आटा होता है। और इसको लगा के हम रख देंगे कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए, जिससे कि वो सॉफ्ट हो जाए और ज़्यादा। तो जी उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई में, सॉरी फ्राई पैन में तेल चढ़ा दिया है और यहाँ पे मैं बेलने लगी हूँ ये biscuit निकालने के लिए, रोटी बना रही हूँ मैं। तो देखिए बस यहाँ पे इसके अब ये मेरे पास एक शेप कटर है और इसी से ही मैं काटती हूँ। बाकी सोच भी रही थी कि मैं मंगवाऊंगी अलग अलग शेप के क्योंकि बच्चों को अच्छे लगते हैं, पर फिलहाल मैं कहा चलिए ये है तो इसी से ही काम चला लेते हैं। यहाँ पे मैं एक चीज़ बहुत क्लियर कर देना चाहती थी क्योंकि कल किसी ने कमेंट किया था कि वो हमारे ऊपर वुमेन सेल में केस करेंगे कि मेरे हस्बैंड जो है वो मुझे एक मेड की तरह रखते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मेरे हस्बैंड मुझे किसी काम के लिए फोर्स नहीं करते, इवन वो यहाँ तक भी फोर्स मुझे नहीं करते कि मैं खाना बनाऊँ, मेरी इच्छा है या नहीं है वो एक अलग चीज़ है। जो भी मैं काम करती हूँ मैं अपनी खुशी से करती हूँ, अपनी मर्ज़ी से करती हूँ, ना कि किसी के दबाव में आके। और अपने घर के लिए भला कौन लेडीज़ काम नहीं करती, तो आप मुझे ये बताइए आप किस किस के ऊपर केस ठोकेंगे।
तो जी ये बेकार की बातें होती हैं, थोड़ा सा लॉजिक लाइए बातों में। उल्टा अगर हम चाहें तो हम आपके ऊपर कर सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके की बातें आप करते हैं वो हैरेसमेंट में आती हैं। तो प्लीज़ बोलने से पहले थोड़ा सोचिए समझिएगा। तो देखिए जी यहाँ पे ये biscuit मैंने डाल दिए हैं फ्राई होने के लिए, सारे बना दिए थे मैंने। तो यहाँ पे जब आप इनको फ्राई करें तो एक बात का ध्यान रखें कि जब आप biscuit डालें तो तेल गर्म होना चाहिए, लेकिन biscuit डालने के बाद आप गैस जो है वो थोड़ी सी कम कर दीजिए, क्योंकि तेज़ आंच में ये ऊपर से सिक जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो जब ये एक साइड से प्रॉपरली सिक जाएँ, पूरा अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन सा हो जाए ये, तब जाके आप इनको टर्न कीजिए और उसके बाद जब आप इनको टर्न करते हैं तब आप जो गैस है वो तेज़ कर दीजिए। तो उससे जो biscuit है वो अच्छे सिकेंगे और फूटेंगे भी नहीं, टूटेंगे भी नहीं। और तेल की कोशिश कीजिए कि biscuit पूरे डूब जाएं। पिछली बार जब मैंने बनाए थे तो तेल थोड़ा सा कम रखा था, तो इसलिए वो अच्छी तरीके से नहीं सिक पाए, पर कुरकुरे बहुत थे क्योंकि उनमें मोइन भी बहुत ज़्यादा डल गया था। तो जी देखिए बस यहाँ पे मेरे जो biscuit है वो हो गए हैं लगभग तैयार, सारे ही बनाना शुरू कर दिए हैं मैंने। काफ़ी सारे बन गए थे biscuit. मैंने कहा चलिए जितने यहाँ पे खाए जाएंगे खाए जाएंगे, बाकी मैं गाँव में लेके जाऊँगी अपनी सासू माँ के लिए। तो वो हमेशा कहती है कि इंदु तो हमेशा कुछ ना कुछ बनाती रहती है, लेकिन जब भी कोई गांव में आता है वहाँ से तो, तो कुछ नहीं भेजती। तो मेरी इस बार पूरी प्लानिंग है कि जितना मेरे से हो सकेगा उतना मैं यहाँ से बना के लेके जाऊँगी मम्मी के लिए। तो जी देखिए biscuit हमारे हो गए हैं रेडी और मैंने इनको रख दिया है एयर टाइट कंटेनर में बंद करके।
तो जी सारे biscuit बन गए हैं और कान्हा जी को दे दिए थे मैंने पहले ही। ये बैठे दोनों कान्हा जी यहाँ से अपने घर में, और ये है इनका प्रसाद। बहुत देर जब पहले बनाए थे ना तभी दे दिए थे। लो जी ईशु देवी आई हुई है, खा के देखो, एक एक ले लो सारे।
मस्त गर्म हो रहा
अभी भी गर्म है, कुरकुरे हो जाएंगे, खा के देखो।
मस्त
पहले एक तो खा ले। कैसे लगे ईशु देवी?
ठीक है,
अच्छे लग रहे।
दादी ये हमारी मम दादी ये प्यार शर्ट रोई सारे लड्डू और मैं भी चली थी, मम्मा भी आई है लड्डू लेने के लिए और रात थी मैं भी आई हूँ और टाटा तो पे हम चले गए।
<laughs> कृष्णा कह रहा तो जी ये ईशु, ये रूही, ये पीहू है, ये पीहू, ये हम मतलब इनके नाम ले रहा। ये खा रही हैं लड्डू, मम्मा भी आ गई है लड्डू लेके। और तो जी अब हम करेंगे काम, है ना? हाँ जी, तो ये करेंगे अब काम और मैं भी बस इस वीडियो को यहीं पे रखूंगी। खाने में कढ़ी तो रखी है, रोटी बनानी है और बस जी उनका इंतजार है, जब वो आएंगे तब देखेंगे और क्या करना है। तो जी आज के लिए इतना ही। I hope आपने आज का वीडियो एंजॉय किया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। तो फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए
Bye bye.
Bye bye.
Radhe Radhe, Radhe Radhe Kanha ji.
Radhe Radhe.
बैठे लड्डू।